घर के एक साइड में आपने पाइपलाइंस ले लिया, अब जाहिर सी बात है ना, इसके ऊपर से तो कभी आपका बेड नहीं जाएगा क्योंकि ये कॉर्नर टू कॉर्नर क्रॉस किया है। जब कॉर्नर टू कॉर्नर क्रॉस करता है तो आपका बेडरूम कैसा होगा, आपका बेडरूम यहाँ से बन के आ रहा होगा, ये तो बाहर से पाइपलाइन निकल जाएगी ना, या फिर जहाँ से निकलेगी वह साइड से निकलेगी, आपका बेड तो इसके अंदर आ जाएगा। Are you getting it? Same applies for the kitchen also. मान लीजिए आपका किचन यहाँ पे है, your kitchen is located here, आपका किचन यहाँ पे है और आपने अपनी बोरिंग यहाँ पे बनाई है, तो आप वहाँ से जो पानी लोगे उसके लिए भी you have to maintain the same principle. घर के साइड से लेके फिर यहाँ से पानी लेना। पर आज की डेट में क्या करते हैं, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस देखते हैं, सीधा लेते हैं, ऐसे कर देते हैं। अब देखो, this is called as geopathic stress. एक पाइपलाइन गया था, उसके ऊपर और एक पाइपलाइन छोड़ दिया गया। समझ गए आप क्या हो रहा है? This is a man made geopathic stress. इस घर में जो भी रहेगा उसको परसिस्टेंट या तो बैक पेन रहेगा, लेग पेन रहेगा, बैक पेन तो फॉर श्योर है।